Hi friends, मैं Pavinder Khari. फ्रेंड्स, आज की हमारी गेम जिनकी वीडियो रिकमेंडेशन है, आईडी है फाइटिंग वैरायटीज़, और गेम जिसके ऊपर उन्होंने वीडियो सजेशन दी है वो सन 2017 की है, Abu Dhabi Masters, जो अबू धाबी में खेला गया था यूएई में। यहाँ खेलने वाले खिलाड़ी हैं इजिप्ट के Adham Fawzy वर्सेस ईरान के खिलाड़ी Parham Maghsoodloo. चलिए मैं शुरू करता हूँ गेम को, जहाँ अधम ने या एडम या जो भी प्रोनाउंस करेंगे ई फोर के साथ उन्होंने शुरू किया। Parham का रिप्लाई यहाँ जी सिक्स का आया, डी फोर हुआ, bishop G seven, knight C three, D six, F four, A six. Black की पोजीशन बिल्कुल क्रैम्प्ड हुए है। नाइट एफ थ्री, वाइट की डेवलपमेंट बहुत अच्छी चल रही है। बी फाइव यहाँ ब्लैक अभी तक मेजर पीसेस मतलब सिर्फ बिशप के अलावा और कुछ टच भी नहीं हुआ ब्लैक का। खैर बिशप आया डी थ्री स्क्वायर पर, देन हुआ नाइट डी सेवन, तो फाइनली ई पॉन आगे पुश किया गया, लेकिन बिशप बी सेवन और बिशप के बी सेवन स्क्वायर पर आने के बाद ठीक है, बिशप तो सही कम से कम सही स्क्वायर पर आया ही है और दोनों बिशप फियंकेटेड स्ट्रक्चर में सही पोजीशन में आ चुके हैं। वेल कैसल यहाँ फिलहाल सीधा सीधा वाइट ने कर लिया है। देन हुआ सी फाइव। सी फाइव आपको फाइनली कुछ ना कुछ मेटेरियल एक्शन या पॉन एक्शन जैसा कुछ तो करना पड़ेगा। बिशप ई फोर कैसा मूव है? देखिए मुझे तो ये मूव ठीक लग रहा है। क्यों ठीक लग रहा है? Bishop takes E four, knight takes E four, और उसके बाद आप यहाँ थोड़ा बहुत रिस्क ले सकते हैं। खैर फिलहाल तो ब्लैक का मूव होगा, सी टेक्स डी फोर खेला जाएगा, then E takes D D six खेला जाएगा। यहाँ डी सिक्स स्क्वायर पर बिल्कुल नाइट की पॉसिबिलिटीज़ बहुत परेशान करने वाली होंगी। लेकिन चलते हैं ज़रा गेम पर। यहाँ खेला गया नाइट जी फाइव और नाइट के जी फाइव स्क्वायर पर आने के बाद फिर अभी फ़िलहाल क्या अटैक बनता है वो बाद में बनेगा, लेकिन एक बात पक्की है कि वाइट यहाँ डेफिनेटली कोशिश करेगा कि किसी भी तरह से यहाँ इस एफ फाइल को सेमी ओपन तो कम से कम करा लिया जाए। लेकिन फिलहाल Parham ने चला अपना क्वीन बी सिक्स का मूव, और कोशिश क्या है कि किसी तरह की कोई टैक्टिकल अपॉर्चुनिटी अगर उन्हें यहाँ मिलती हुई नजर आए तो वो चांसेस लेना चाहेंगे। लेकिन बिशप ई फोर पहले यहाँ पर किया गया और asking for some material exchange. Bishop takes E four, knight takes E four, then हुआ डी फाइव, दोबारा उसी नाइट पर अटैक बना और यहाँ ये नाइट वापस गया सी थ्री स्क्वायर पर। और फ्रेंड्स क्या यहाँ किसी तरह का एडवांटेज मिलता हुआ नजर आ रहा है? अब देखिए नाइट को अनस्टेबल किया जाएगा और नाइट हटेगा, उसके बाद यहाँ डिस्कवर्ड चेक की पॉसिबिलिटीज़ आती है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि वाइट यहाँ थोड़ा सुपीरियर पोजीशन में है, क्योंकि अगर ब्लैक यहाँ सी टेक्स डी फोर के लिए गया तो नाइट टेक्स डी फाइव, पहले आप अपनी क्वीन बचो, और क्वीन अगर कहीं गड़बड़, खैर पॉन तो वापस आ ही जाएगा, और अगर कहीं गड़बड़ हुई तो आपको यहाँ पर ये चेक जैसा भी कुछ ना कुछ नज़र आ ही रहा होगा, और ब्लैक बिल्कुल डेवलपमेंट के मामले में बहुत बुरी तरह पिछड़ चुका होगा। खैर यहाँ खेला गया ई सिक्स का मूव। ई सिक्स होने के बाद पहले बिशप आया ई थ्री स्क्वायर पर, और जैसे ही मौका मिलेगा क्वीन पर अटैक बने और बना भी C takes D four, bishop takes D four, queen पर अटैक बना, क्वीन गई सी सिक्स स्क्वायर पर, सही भी है। देन खेला गया ए फोर। फ्रेंड्स यहाँ ये मूव बड़ा इंटरेस्टिंग है। आई थिंक Parham, मैं ये नहीं कहूँगा मिस कर रहे हैं, कुछ गलत कुछ नहीं है, बहुत अच्छा मूव मुझे एडम का लगा।
और वैसे इन दोनों खिलाड़ियों की रेटिंग में अच्छा खासा डिफरेंस है। Parham Maghsoodloo की रेटिंग है 2590 और Adham Fawzy की रेटिंग है 2422, तो डेढ़ सौ से ज़्यादा ईलो रेटिंग का फ़र्क है दोनों खिलाड़ियों में। खैर बी पॉन यहाँ ब्लैक ने आगे पुश, पुश किया। मुझे ऐसी तरह के मूव पसंद है, सीधा सीधा नाइट पर अटैक है, लेकिन जो मूव नहीं, मुझे नहीं पसंद है वो यहाँ Parham ने चला। नाइट यहाँ गया बी फाइव स्क्वायर पर और सीधा सीधा नाइट सेक्रीफाइस है। अब आप सोचो कि यार क्यों दिया है नाइट सेक्रीफाइस, अगर एक्सेप्ट ना करे तो अगले मूव में क्या है ये तो क्लियर है, चेक तो जाएगी जाएगी। खैर यहाँ पहले खेला गया eight x B five, accept करो क्या प्रॉब्लम है। अगर मान लो यहाँ से ये गेम आगे बढ़ेगी, क्योंकि आगे खेला गया था eight x B five, queen पर अटैक बना। अब क्या करें, अगर यहाँ मान लें कि ब्लैक रुक टेक्स ए वन के लिए गया तो वाइट यहाँ पहले बी टेक्स सी सिक्स करेगा और नाइट पर अटैक बनेगा, उसके बाद चेक पे आएगी तो ब्लैक को पहले करना पड़ेगा रुक टेक्स डी वन, और जो नाइट अभी थोड़ी देर पहले दिया था वो यहाँ वापस मिल चुका होगा C takes D seven, king takes D seven, then rook takes D one, और बिल्कुल वाइट एक अच्छे खासी लीड में आ जाएगा। लेकिन यहाँ पर खेला गया क्वीन बी सेवन, पहले मटेरियल मतलब नाइट नहीं देना मुझे, रखना अपने पास थोड़ा सही भी है। Rook takes A eight, queen takes A eight. Friends यहाँ अब मैं ये कहूँ कि क्या कोई बहुत गलत मूव है इमीडिएटली, ऐसा लगता कुछ नहीं है, लेकिन जैसा मैंने कहा कि वाइट की कोशिश होगी कि किसी भी तरह से वो यहाँ इस एफ फाइल को ओपन करा ले। क्वीन बिल्कुल दूर कोने में धकेल दी है, अब ये क्वीन को वापस लाने का मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा ये देखने वाली बात होगी। यहाँ खेला गया एफ फाइव और फ्रेंड्स अब एफ पॉन जैसे ही आगे पुश हुआ है, अब ऑप्शंस कितनी है ब्लैक के पास, या तो ई फाइल ई सिक्स स्क्वायर पर रखे हुए पॉन से पॉन एक्शन को कंप्लीट किया जाए या एफ फाइल वाले पॉन से लिया जाए। देखिए यहाँ अगर ई टेक्स एफ फाइव होता है तो उसके बाद क्या होगा, उसके बाद सीधा सीधा अपना ई पॉन आगे पुश कर दो। अब क्या करें, अब दो ऑप्शंस है, आप सीधा सीधा बिशप पर अटैक बना रहे हैं, बिल्कुल बना रहे हैं यहाँ पर, या तो bishop takes D four check किया जाए, उसके बाद क्वीन टेक्स डी फोर होगा और अब यहाँ रुक पर अटैक बन रहा होगा और अगले मूव में आप ये नाइट आराम से ले सकते हैं। मतलब टारगेट कहाँ है वो नाइट सेक्रीफाइस का, इस डी सेवन स्क्वायर पर रखे हुए नाइट पर ही टारगेट है। इतना ज़बरदस्त से मुझे कैलकुलेशंस लगी यहाँ से। एफ टेक्स सी सिक्स अगर किया गया अब अगर, तो क्वीन टेक्स एच एट रुक जाएगा या नाइट तो जो आपकी इच्छा हो वो कर लो। और थोड़ा सा मैं पीछे चलता हूँ, ठीक है, अगर वो बिशप मतलब बिशप टेक्स डी फोर के लिए नहीं जाता है ब्लैक और वो यहाँ एफ टेक्स सी सिक्स पहले कर लेगा तो बिशप टेक्स सी सेवन जैसा। खैर यहाँ दूसरी ऑप्शन है जी टेक्स एफ फाइव की, लेकिन जी टेक्स एफ फाइव होने के बाद देखिए क्वीन की एंट्री होती है डायरेक्टली, ये ज़्यादा डेडली नज़र आ रही है। क्वीन एच सेवन और चेकमेटिंग थ्रेट तो नहीं, लेकिन चेकमेटिंग थ्रेट से कम भी कुछ नहीं है, क्योंकि आपको नाइट भी कहाँ आता हुआ नज़र आ रहा है, बिशप पर टारगेट लगाता हुआ, क्योंकि चेक आएगी पहले तो एफ सेवन स्क्वायर पर क्वीन से चेक आएगी, किंग को जाना पड़ेगा डी एट स्क्वायर पर और उसके बाद नाइट से चेक आएगी, knight takes E six check और यहाँ बिशप गंवाना पड़ जाएगा। खैर तो अब यहाँ से अगर ये हम आगे बढ़ाएं तो ब्लैक के पास क्या क्या ऑप्शन है? एक ऑप्शन है नाइट को एच सिक्स स्क्वायर पर लेकर आने की, लेकिन अगर यहाँ से ये गेम आगे बढ़ेगी तो नाइट टेक्स ई सिक्स हो जाएगा और बिशप पर फिर दोबारा टारगेट लगाया जा सकता है। बिशप पर टारगेट लगाने का मतलब है नाइट भी अनडिफेंडेड किया जा सकता है, पॉन चूंकि पिन है। और बेटर क्या आपको लगता है, नाइट टेक्स ई सिक्स, यहाँ से भी ज़्यादा बात बनेगी नहीं, क्योंकि नाइट टेक्स ई सिक्स पहले ही खेला जाएगा, बिशप पर फिर भी प्रेशर रहेगा। और अगर आप इस नाइट को नहीं लेते तो मैं पिछले मूव में भी बताना भूल गया था, ये नाइट अगले मूव में आपको यहाँ ये फॉक लगाता हुआ नजर आ चुका होगा, तो पूरा फंसा रखा है। बहुत बढ़िया यहाँ Adham Fawzy खेल रहे हैं। खैर Parham भी आराम से नहीं निकलेंगे। उन्होंने कहा यार तुम इसी नाइट पर अटैक बना रहे हो, इसी नाइट को बाहर निकालो, नाइट के पीछे पड़े हुए ना, नाइट लो मिनिमम लॉस के साथ, नाइट टेक्स ई फाइव करो मटेरियल एक्शंस, मैं बिशप से भी छुटकारा पा लूँगा, वो भी सही है, लेकिन नहीं, एफ टेक्स ई सिक्स, और एफ टेक्स ई सिक्स होने के बाद चलिए फाइनली एफ फाइल को सेमी ओपन तो करवा लिया है, लेकिन ये, ये कैसी सेमी ओपन फाइल हुई है? एफ पॉन आगे पुश कर दिया, अब नाइट पर अटैक भी बन गया और डिफेंस भी हो गया। लेकिन फ्रेंड्स शायद इसी बात की तैयारी अधम ने कर रखी थी। मैं फिर दोबारा एक बात पर ध्यान दिलाना चाहूँगा कि जब से क्वीन ए एट स्क्वायर पर गई है तब से क्वीन को टच करने का मौका नहीं मिला है Parham को। खैर बिशप टेक्स ई सिक्स की ऑप्शन को पहले यहाँ Adham Fawzy ने चुना। अब ये क्या हुआ, देखिए फिर दोबारा कहूँगा कि बिशप अनडिफेंडेड है तो इसका मतलब एफ टेक्स जी फाइव नाइट नहीं लिया जा सकता, अदरवाइज रुक भी जाएगा बिशप के साथ साथ। तो यहाँ खेला गया एफ टेक्स ई फाइव, और कोई ऑप्शन भी नहीं है, करें तो करें क्या। और देखिए अब अगर जल्दबाजी की जाए और क्वीन को लगाने की कोशिश की जाए चेकमेट पे तो ब्लैक की क्वीन को मौका मिल जाएगा वापस आने का। तो ठीक है, अदम ने कहा कि नहीं, पहले पहुँचाओ अपना रुक, और कहाँ अटैक बनाओ, उसी पीस पर, उसी बिशप पर जो बहुत देर से परेशान कर रहा है। बिशप गया एफ एट स्क्वायर पर, ये भी सही है। चलिए यहाँ तक इस गेम में ठीक है सब कुछ। देखिए अगर नाइट से अब पॉन लिया गया, ये अनएक्सपेक्टेड है, और कहाँ अटैक है, दोबारा बिशप पर अटैक है, और बिशप के अटैक के साथ साथ क्वीन पर भी टारगेट लगा रखा है। तैयारी आप पूरी बढ़िया कर रखी है। अगर ब्लैक के लिए हम कहें कि रुक टेक्स एच सेवन किया जाए तो रुक टेक्स एच सेवन किया जाएगा, और उसके बाद हम्म, देखिए मुझे यहाँ क्वीन मूव होती नज़र आ रही है। ब्लैक अपनी क्वीन को सेवन्थ रैंक पे नहीं ला सकता, उस बात को तो भूल ही जाइए। बिशप या नाइट जो भी मूव कर लो यहाँ पर, तो क्वीन एफ वन, और अगले मूव में यहाँ ये चेकमेटिंग सिलसिला, नाइट और पता नहीं क्या क्या सब चीज़ों पर अटैक बन जाएगा यहाँ से। चलते हैं ज़रा गेम पर। यहाँ खेला गया बिशप सी फाइव चेक, और कोई तरीका भी नहीं था, किंग हट गया। अब क्या करें, देखिए सबसे आसान तो मुझे लगता है कि यही था कि किसी भी तरह से बिशप को ही रखा जाए, बिशप को रखा जाए, लेकिन ये, अ, अ, एडमिट करना इस बात को इतना ईजी नहीं लगता कि बिशप से कुछ डिफेंस होने वाला है, क्योंकि लगेगा ब्लैक को भी यार मेरे पीसेस तो बाहर हैं नहीं, बाहर निकालो। वही काम यहाँ Parham ने किया, नाइट ई सेवन, इतना वीक मूव भी नहीं है ये, लेकिन जो कुछ यहाँ अधम कैलकुलेशंस लगाकर बैठे हैं वो वाकई में सिर दर्द है। खैर अगले मूव में आपको ये नाइट की चेक भी नज़र आ रही होगी, ये भी डेडली है, लेकिन नाइट का जब नंबर आएगा उसके बाद में देखेंगे। पहले खेला गया क्वीन एफ वन। क्वीन के एफ वन स्क्वायर पर आने के बाद फ्रेंड्स अगले मूव में आपको यहाँ चेक देने के साथ साथ क्वीन पर अटैक बनता हुआ नजर आएगा। ब्लैक अब तक अपनी क्वीन को टच नहीं कर पाया है। अगर एग्जैक्टली इस पॉइंट पर किंग भी मूव करना शुरू कर दिया जाए तो भी गेम में कुछ नहीं बचना। खैर यहाँ खेला गया नाइट एफ फाइव। देखिए नाइट एफ फाइव मेरे हिसाब से अगर कोई भी फर्स्ट पहली नज़र में बोलेगा ना, वो कहेगा यार अच्छा मूव है, कोई प्रॉब्लम वाली बात है नहीं इसमें। लेकिन पहले खेला गया बी सिक्स का मूव। अब बी सिक्स किस लिए? क्योंकि आपको ये चेक नज़र आ रही हो, चेकमेट नज़र आ रही है, मतलब बिशप टेक्स बी सिक्स अगर आपने लापरवाही की तो क्वीन बी फाइव चेक और वो चेकमेट हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर किया गया क्वीन सी सिक्स, चेक भी बंद करो, चेकमेट की थ्रेट भी बंद करो और पॉन पर भी अटैक बनाओ। लेकिन वाइट ने इतनी देर में अपने पॉन को रख दिया बी सेवन स्क्वायर पर। देन हुआ बिशप ए सेवन, ठीक है, पॉन को आपको प्रमोट होने भी नहीं देना, बात भी सही है। लेकिन जो उम्मीद यहाँ पर Parham ने नहीं की होगी फ्रेंड्स, वो यहाँ Adham ने लगाई। उन्होंने यहाँ किया क्वीन टेक्स एफ फाइव। अब ये क्वीन सेक्रीफाइस क्यों आया है? आप यहाँ अपने पॉन को क्वीनिंग स्क्वायर तक कैसे पहुंचाओगे? है ना सिरदर्दी वाला काम, कैसे करें यार, समझ में नहीं आ रहा मेरे भी सही में। जी टेक्स एफ फाइव खेला गया। देखिए नाइट से चेक तो मुझे बहुत देर से नजर आ रही थी, नाइट हो गया। अब रुक और नाइट है वाइट के पास, क्वीन मतलब पूरी पूरी क्वीन एक्स्ट्रा है। पॉन्स के मामले में बात करें, ठीक है, हाँ बी फाइल का एक पॉन है अनडिफेंडेड, लेकिन सेवन्थ रैंक में प्रमोटिंग स्क्वायर तक पहुंचेगा नहीं पहुंचेगा कोई गारंटी नहीं है। खैर चेक आई है, किंग हटा डी एट स्क्वायर पर। और फ्रेंड्स इस मूव को नहीं एक्सपेक्ट किया था, मेरे भी दिमाग में नहीं आया था कि यहाँ ई पॉन आगे पुश किया जा सकता है। और फाइनल मूव यही था Adham Fawzy का, जिसकी वजह से Parham Maghsoodloo ने रिजाइन कर दिया, इस ई पॉन को आगे पुश करना। फ्रेंड्स क्या कमाल की गेम है। अभी अभी नाइट क्वीन सेक्रीफाइस किया है नाइट के एवज में। चलिए, और यहाँ अब रिजाइन किसे करना पड़ रहा है? Adham Fawzy, Parham Maghsoodloo को। खैर अगर यहाँ से इस गेम को आगे बढ़ाए तो क्या होगा, किंग मूव करना होगा पहले तो। और किंग मूव करने के लिए स्क्वायर कौन सा है? सिर्फ और सिर्फ सी सी सेवन। क्या करना पड़ेगा? प्रमोट करो और डिस्कवर्ड चेक दो। अब डिस्कवर्ड चेक के बाद आपके पास क्वीन भी आ गई और रुक भी अटैक बना। King B six, queen takes H eight कर लो पहले, तो उसके बाद देखेंगे क्या होगा। अब क्या करें? अब फ्रेंड्स देखिए, अब अगले मूव में यहाँ पर वाइट अपने इस पॉन को प्रमोट करने के बाद बिशप को लेने की भी तैयारी कर रहा है। किंग ए सिक्स है, जैसा कोई भी मूव चल रहे तो B eight equals queen, bishop takes B eight, queen takes B eight, that's it.
और अब यहाँ अभी जो थोड़ी देर पहले पूरी क्वीन एक्स्ट्रा थी ब्लैक के पास, अब उल्टा हो गया है। यहाँ रुक और नाइट एक्स्ट्रा है वाइट के पास। वेल फ्रेंड्स, बहुत अच्छी गेम थी, उम्मीद है आप सभी लोगों को भी जरूर पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक, शेयर, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब प्लीज़ जरूर करें। कमेंट सजेशंस का मुझे बेहद इंतजार रहेगा। Thank you for watching, bye for now.